ओ भाई साहब, वाह भाई वाह, छा गए रे, छा गए ranbir kapoor दोस्तों, छा गए। दोस्तों पूरे teaser में एक चीज कॉमनली भाई देखने को मिली, ranbir kapoor is a psycho man. दोस्तों एक तरीके से देखा जाए तो ranbir kapoor इस मूवी के अंदर एक साइको मैन की एक भूमिका निभा रहे हैं, जो कि एक साइको बनने का उनका एक जो एक भाई वजह है वो ये है कि बचपन से ही वो अपने पापा से वजह बिना वजह या कुछ भी वजह हो सकती है सबसे ज्यादा पिटे। फिलहाल तो फैमिली बहुत बड़ी है, लेकिन अपनी फैमिली में वो अपने आप को एक ऐसा शख्स समझते हैं कि सबसे ज्यादा जो बुरा और गंदा मैं ही हूं अपनी फैमिली में, अपने पापा की नजरों में। अब दोस्तों ये चीज उनके दिमाग पे इतनी असर कर रही है कि वो उन्हें एक इतना बड़ा गैंगस्टर और जंगली जानवर बनने पे मजबूर कर दिया है। तो दोस्तों फिलहाल जो कहानी का प्लॉट है, teaser को देखने के बाद में जो मैं समझा हूं वो प्रॉपर यही है कि फैमिली का प्रेशर दिमाग पे आया, वो चीज animal के रूप में ranbir kapoor के अंदर घुसी और उसने वो काम कर दिया जो कि उनके दुश्मन उससे करवाना चाह रहे थे। और कहीं ना कहीं भाई अनिल कपूर का भी एक बड़ा रोल मुझे इसमें दिखेगा, जिसमें ranbir kapoor को यह बताया जाएगा कि ranbir kapoor अगर एक गैंगस्टर बने हैं तो वो अपने पापा की वजह से बने हैं। दोस्तों एक सीन में ranbir kapoor खून खान हैं, बिल्कुल लेटे हुए हैं जमीन पे, आसपास लोग हैं, तो कहीं ना कहीं ये बात दर्शाई जा रही है कि शायद I think जो मुझे लगता है इसमें वो मर जाएंगे, इसमें वो मर जाएंगे, वो बिल्कुल लास्ट का सीन होगा। फिलहाल तो ये है कि मूवी में जबरदस्त दोस्तों मार धाड़, खून खराबा, फुल फुल चाकूगिरी चल रही है। और तो और अभी तक teaser के अंदर दोस्तों ऐसा कुछ भी हमें देखने को नहीं मिला कि ranbir kapoor से एक पॉजिटिव वाइब्स आ रही हो। आपने कोई भी सीन देखे हो ranbir kapoor के स्टार्टिंग में, अगर आप रश्मिका के साथ वो सीन देखेंगे तो वहां पे अगर वो बोलती है कि you like father, तो वो थोड़ा सा चिढ़ के, थोड़ा सा अकड़ के बताता है, मतलब मन में तो वही है कि भाई मैं अपने फादर को पसंद नहीं करता, लेकिन वो दूसरों को बताने के लिए वो चीज़ जाहिर कर रहा नहीं मैं अपने पापा से। और ठीक उसके बाद में वो सीन लगता है कि जहां पे एक बच्चा, एक बचपना दिखाया जा रहा है, अनिल कपूर जो है उनको थप्पड़ मार रहे हैं और लगातार वन बाय वन थप्पड़ पे थप्पड़ पड़ रहे हैं, जिससे ये पता लगता है कि बचपन से ही वो अपने दिमाग में एक बात लेके चल रहे थे कि या तो मैं इनका बेटा नहीं हूं या बेटा हूं तो मुझे इतना ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो यही चीज दोस्तों मेन जो कहानी का मुझे प्लॉट लग रहा है।
वो ये है कि एक बच्चा होता है, उसको ज़्यादा ना मारो, ना उसको डांटो, कहीं वो आगे जाके ज़्यादा मतलब गलत कामों में ना पड़ जाए। तो वही सीन मुझे लग रहा है। तो ये आगे जाके गलत कामों में पड़ जाते हैं और गलत काम में पड़ने के बाद में उसका सीन क्या होने वाला है वो आप लोगों को सबको पता है। कुछ दोस्तों कहानी मुझे लग रही है I think I think वास्तव जैसी, क्योंकि वास्तव में भी कुछ ना कुछ सीन ऐसी है जिसमें संजय दत्त होते हैं, इसमें वो बिगड़ जाते हैं, फिर लास्ट में हालांकि बीच में तो लगता है उनको कि मैं बहुत अच्छा काम कर रहा हूँ, लेकिन लास्ट में जाके जो मौत होती है वो भाई गलत काम करने वालों की एक्चुअली में मौत होती ही है। सीन दोस्तों सारे बढ़िया हैं, बीजीएम बहुत खतरनाक है, और वो जो फर्स्ट ग्लिम्स आया था, वो जो एक होटल के रूम में जो मारते हुए दिखाते हैं, उसके बाद का और उससे पहले के भी कुछ सीन दिखाए हैं, जो एक हथौड़े से ranbir kapoor कुछ एक लकड़ी का एक बहुत बड़ा एक पाया है उसको तोड़ रहे हैं, वो काफ़ी मुझे धांसू लगा। और जब चलते हुए लंबे लंबे बालों में वो निकल रहे हैं, उनके पीछे आदमी चल रहे हैं, वो काफ़ी मुझे अच्छा लगा। अनिल कपूर का भी सीन अच्छा लगा। और लास्ट में दोस्तों बॉबी देओल का एक सीन आता है जिसमें वो रूम का दरवाजा खोलते हैं, फुल फ्लैश क्लीन होते हैं, कोई शर्ट कोई कपड़ा कोई उनके ऊपर बनियान का कपड़ा कुछ नहीं होता, टोटली वो ऐसे ऐसे करते हैं। तो वहां पे वो देखना लाजवाब होगा। हालांकि पूरी teaser में सिर्फ और सिर्फ बॉबी देओल का लास्ट में सीन है। एक्चुअली में teaser चालू था तो teaser जब खत्म होने वाला था तो मैं यही सोच रहा था, मैंने यार बॉबी देओल का कोई भी सीन नहीं दिखाया, तो एकदम से बॉबी देओल का सीन आता है तो I think I will shock. तो फिलहाल दोस्तों teaser देखो अच्छा है, मुझे काफी अच्छा लगा teaser. ठीक है भाई, ये पूरा एंटरटेनमेंट है, देख के थोड़ा डर भी लग रहा था यार जिस हिसाब से हमने सुना था संदीप रेड्डी। हालांकि अभी देखो पूरी चीजें तो नहीं दिखाई हैं, सारी चीजें teaser में दिखा देंगे तो बाद में क्या मूवी में क्या देखोगे। अभी तो इन्होंने I think I think दस परसेंट भी नहीं दिखाया है, अभी तो और भी ट्रेलर आना बाकी है। तो फिलहाल देखिए भाई, मुझे तो ट्रेलर अच्छा लगा, आपको कैसा लगा आप मुझे नीचे कमेंट में जरूर बताएं। फिलहाल इस ट्रेलर इस सॉरी इस teaser को दोस्तों मैं पांच में से साढ़े तीन स्टार देना चाहूंगा। तो फिलहाल चलता हूं, मिलता हूं अगली वीडियो में। And and thanks for watching.